बुद्ध के जन्मा, संबोधिलाव और महा परनिर्वान, त्री संग्योग पूर्णा ये बैशा कौर्णिमा है, इसलिए जैमं अत्त गाता, बाहुं सहसमविनिं मितसायुधंतं, गिरी में खलं उदितखो, रशसे नमारं। ताना दिधम्म विदिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा भवदुते, जयमंगलानी। मारातिरे कमभियो, सितसा भरातिं। खोरंपना लवकमाक, माथा तयाखं। खंति सुतांत विदिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा भवतुते, जयमंगलानी। नाला गिरिंगा जावरं, अतिमात भूतं। दावा अगिचा कमसनियो, सुधारुननतं। मेतां भूसे कविदिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। उक्खित खाग्यमतिहात्त सुधारुननतं। थावंतियो जनपथं। गुली मालवंतं। इति भी संखतमनो, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। पत्वानकात्तमुदरं, इवगा बिनिया। चिंचाया दुत्तवा जनं, जानकाया माचे। संते न सोम विदिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। सच्चां विहाया मतिसा, चकवादकेतुं। वादा भिरो पितमनं, अतियांधा भूतं। पन्यापदीपजालितो, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। नांदो पनांदा भुजगां, विवुधां महिंदिं। पूते न थेरा भुजगेना, दामापयांतो। इतुपदे सविधिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। दुगाह दित्ति भुजगेना, सुदाताहात्तं। ब्रह्मं विशुद्धि जुति मेति भखा भिधानं। न्यानागदे न विधिना, जितवा मुनिंदो, तंते जसा हवतुते, जयमंगलानी। येतापी बुद्ध जयमंगलाथ गाथा। योवाचको दिन दिने, सरते मतंदी। इत्वाननेक विविधा, निचुपद्ध वानी। मोखां सुखां अधिगामेया, नरोसा पन्यो। साथु, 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 साथु अधिण साथु सर्वानी अधिण बशाओ, अनि मना। साथु, साथु, मत्धा वाजनी। साथु, साथु, साथु पुद्धा द्मा संगाला वनना कराईचा नंतर पंचसिल ग्रान कराईचा जैसा मैं बोलता हूं आप लोग वेशाई बोले अरहं सम्मा संगुद्धो भगवा भुद्धां भगवांतं अभिवादे में एक दावनना कराईचा एक बार वनना कीजे स्वागादो भगवाता अमो स्वाद। स्वादो भगवाता अमो तंहर नमा स्वाउन नमा स्वाद। सुबति पनो भगवातो सावकसंगो संग नमामेन ओकास वंदामिबंते द्वारत येनां गतंग साँबं अपराधं प्रादं घमता मेबांते दुतियांपी तातियांपी ओकास आहंभांते ती सरनेन सहपांचसिलां ताम्मं याचामि आनुगांग कात्वा सिलांग देता मेबांते दुतियांपि तातियांपी यामहं वदामितंग वदेता आमांते नमो था बगवा तो अरहतो समा संभूता साथ नमो था बगवत昨기도 है तो समा संभूता Connie बुतां सरनां गच्छामे धामां सरनां गच्छामे संगं सरनां गच्छामे धामां सरनां गच्छामे दो ती आंप बुतां सरनां गच्छामे दोति आंपि धुत्तं सरनंग गच्चा में, दोति आंपि संगं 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 सरनंग गच्चा में, आदिन्न दाना वेडमनी सिख्खा पडं समाधिया में, कामे सुमिच्चा चारा वेडमनी सिख्खा पडं समाधिया में, मुशा वादा वेडमनी सिख्खा पडं समाधिया में, सुरा मेरयो मज्य पमाधत्ताना वेडमनी सिख्खा पडं समाधिया में, ते सरनेना सहा पंचसिलं धंभं साथ।कं सुरा कितं कत्वा अपमाधेना संपाधेता, साथ, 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 साथ। भुद्धं नमामी, तम्ंं नमामी, सांगं नमामी, आं वंधं वं नमी साथ।कं पडं समाध्वं आज का तमदेशना कारिक्रम शुरू करते हैं सब लोग हाद शुर के बेठी है समंता चक्कावाले शुआत्रा गचान्तु देवता सादामं मुनिराजस सुनांतु सागा मुक्दां थम्मा सवना कालो हैं बदान्ता थम्मा सवना कालो हैं बदान्ता थम्मा सवना कालो हैं बदान्ता नमो तासा अगवतो अरहतो सम्मा सांभुतासा नमो तासा बगवतो अरहतो सम्मा सांभुतासा नमो तासा बगवतो अरहतो सम्मा सांभुतासा साभवपपसा कारनं कुसाला सौपसांपता सचिता परियो दपनां एतंग बुद्धा नसासनां बुले साधु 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 सर्वपथम महाकारुने तठागात पगवान बुद्धको त्रिवार्वन्दना महाकारुने तठागात पुद्ध द्वारा देशित सु आख्यात धंम को त्रिवार्वन्दना महाकारुने तठागात पुद्ध के आरिस्रावग संग को त्रिवार्वन्दना परंपूतनिया बोधिशत्व दक्तर बापसाप अम्बेतकर आज के विशेष बुद्ध जैन्ती कारिक्रम में उपास्तित संपूर्णा स्रता संपन्न बुद्धी संपन्न उपासक उपासिकाएं बिशेषता आज इस जगह पर स्री सत्गुरू ग्रिहा निर्मान साकारी संस्ता पारडाइस ग्रिहा निर्मान साकारी संस्ता रायल पार्क विमान नगर दीप नगरी वस्त्री गनेशा रेसिडेंसी संफूर्न सुसाइटी मिलके सामिक रूप से ये बुद्ध जाइनती कारिक्रम मना रहे है विशेष्टा आज बुद्ध जाइनती है महकारुनेक तथागत बुद्ध का जन्म आज के दिन ही बैशाग पौर्णिमा के दिन हुआ महकारुनेक तथागत बुद्ध ने संबोध ज्यान प्राप्त करके सम्मेक संबुद्ध बना आज के बैशाग पौर्णिमा के दिन ही जिवन भर तम्म प्रचार प्रचार करते हुए 80 साल के उमर में माहा पर निर्वान को प्राप्ट हुआ ये नस्वर देह को त्याग किया आज के बैशाग पौर्णिमा के दिन है बुद्ध के जन्म, संभोदिलाव और महा पर निर्वान, त्री संग्योग पौर्णा ये बैशाग पौर्णिमा है इसलिए हम इसे बुद्ध पौर्णिमा भी कहते है पागवान बुद्ध से एकदम नजदी का जो सम्मन्द है ये बैशाग पौर्णिमा से है के दिन ही बुद्ध बनने के बाद सर्व प्रताम अपने राज्य कपिल वस्तु में आये थे आज के बैशाग पोर्णिमा के दिन ही सुमेद रेशी के समय में देपंकर तथागत बुद्ध से नियट ब्याकरन प्राप्त हुआ था निश्चित रूप से पविश्यवानी प्र करके पविश्यवानी भी यवईशाग पोर्णिमा के दिन ही प्राप्त हुआ और यवईशाग पोर्णिमा को एक तरह से बुद्ध, धम, संग के प्रती, स्रत्ता और आस्था रखने वाले संपून बुद्ध अनियायों के लिए एक नया बर्स भी है बुद्ध संबर 25 सर् जो बुद्ध एरा है ये बुद्धों का नई साल भी है चाहे स्रलंका हो, थालैन हो, म्यानमार हो, लाओस हो, कंबोद्या हो, जहां जहां बुद्ध को मानते है वहां वहां आज के दिन बैशाग पोर्णिमा को बहुत ही तुमदाम से मनाते है यहां भी मनाते है अनेक अनेक कारिकरम करके मनाते है अनेक अनेक रियाली निकालते है दम्म देशना का कारिकरम करते है एक दिन का त्यान शिविर लगाते है अनेक अनेक तरह से कारिकरम मनाते है मेगर हमें ये कदापी नहीं पूलना कि जो कारिक्रम हम मना रहे है वो बुद्ध के जन्म, ज्ञान प्राप्ति और महा परिनिर्वान, त्रे संगयोग पुर्णा, पवित्र बैशाक पुर्णिमा, बुद्ध पुर्णिमा है ये केवल सुट्ति के रूप में मनाने वाला दिन नहीं है ये केवल चलो अभी बुद्ध को थोड़ा सा फूल माला लगाके थोड़ा पुजा करना है बस मनाना है क्यों? क्योंकि हम बोद हैंबोद क्यों है ?। कि बाबा साप दे हमने जिछा दिया, किवल इतना ही करके कर्मकांद की तरह हमें मनाना नहीं है. हम बुद्ध के अनुयाई है, बुद्ध ज्ञान के प्रतिक है, बुद्धं सरनंगच्छामी हम ज्ञान की सरन में जारे, गौटम बुद्ध के सरन में नहीं ज्ञान जो बैक्ति ज्ञान प्राप्त करते है उसे बुद्ध कहते है बुद्ध आप हम को ही भी बन सकते है महिला पुरुष को ही भी बन सकते है इसका मतलब बुद्ध जगत में बुद्ध भी तीन तरह का है माइत्या है का पता है तीन तरह के बुद्धा तीन तरह के बुद्धा सुनाओगा बहुत बार बस याद नहीं होगा तीन तरह के बुद्ध पले तो एक है स्रावक बुद्ध, दुसरा है प्रतेक बुद्ध, तिसरा है सम्मेक सम्बुद्ध स्रावक बुद्ध वो जो बुद्धों की उपदे सुनके ध्यान अभ्यास करके जो दुखमुकता अरत होता है वो भी एक तरह का बुद्दा है, जिसे हम स्रावबुद्द कहते हैं, बुद्द के उपदे सुनके, सारी पुत्रा मौट गल्यान से लेके, बहुत सारे बिक्चो, पताचारा क्रिशागो तमी उटपल वर्ना से लेके, बहुत सारे बिक्चुनिया, जो दुखमुक्त हुए, जो आरत हुए, उन लोगों को स्रावबुद्द कहते हैं, पहला, दुसरा है प्रतिक बुद्दा, प्रतिक बुद्दा वो जो खुद के मेहनत से दुखमुक्त होता है, मगर वो ज्यान किसी को परचार परसार नहीं करते, किसी को धम्म देशना दे के नहीं बैठते, इसलि दुनिया में प्रतिक बुद्दा कब आये, कब गए, किसी को पता नहीं रहता, पता तभी चलेगा, जब सम्मेक सम्भुद्दा आके बताएंगे, ये प्रतिक बुद्दा, खुद के मेहनत से दुखमुक्त होता है, मगर किसी को बताता नहीं, तिसरा है, खुद के मेहनत से ज्ञान भी प्राप्त करता है, और बोजन इताय और बोजन सुखाय के लिए धम्म का परचार परचार भी करते हैं, उसे कहते हैं सम्मेक सम्भुद्दा, जैसे सिदार्थ गोतम बुद्दा सम्मेक सम्भुद्दा है, उन्होंने खुद के मेह से दस पारमिता, दस उपपारमिता, दस परमत पारमिता, तीस पारमिता परिपूर्ण करने के बाद, खुद के महनत परिश्रम से उन्होंने ज्यान प्राप्त किया, वो दी ज्यान प्राप्त किया, बुद्ध बने, सम्मेक संपुद्ध बने, अब मैं बुद्ध बन गया, अ अनेक, अनेक, अनेक जन्मों से, जिस दुखके मूल कारण, जो घर बनाने वाले गृह कारण को ढूट तूटे, ढूटे अनेक जन्म भिता आज मैंने ढूट लिया, घर बनाने का सारा सामान नस्त कर दिया, मतलब सारे तृष्णाओं को खतम कर दिया, अब मैं दुखा मुक्त हो गया, अब मुझे बिमुक्ती सुखा मिल गया, करके बुद्धा केवल अकेले ही सुख सांति से नहीं रहे, अराम से सांति से ठ्यान करते करते जिवन नहीं बिताये, उन्होंने हम जैसे दुखी प्रानियों को देखा हर कोई अपने अपने दुखा में परेसान है नहीं है क्या? जिसके पास है, है का दुखा जिसके पास नहीं है, नहीं है का दुखा जिसको कपड़ा पहने तक नहीं है वो अपने परेसान में है जिसके पास भर के कपड़े परे है, वो अपने तरह से परेशान है, जिसके पास घर है, उसी में परेशान है, जिसके पास घर नहीं है, उसी में परेशान है, अरे, जो खूबसुरत नहीं दिखता, एक दमगंदी सकल रहता है, वो तो परेशान है, जो एक से खूबसुरत दि तो भी अपने में परेशान जिसके पास पैसा है तब भी परेशान पैसा नहीं है तब भी परेशान मतलब दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो दुखा पीर चिंता तनाप से मुक्त है हर कोई अपने अपने में परेशान है तो महाकारुनिक तथागत बुद्ध ने ऐसे दुखी प्रानियों को देखकर उन्होंने जिबन भर बहुजन हिताया बहुजन सुखाय के लिए गाउन नगर जनपार देश दिशांटा चारिका करते हुए धम का पचार पसार किया यह मार्गफल में प्रातिश्टित हुआ कोई स्रोटापती कोई सकित अगामी कोई अनागामी कोई अरत दुखा मुक्ता होने वाले तो कितना कितना उपासक उपासकाएं भी स्रोतापती होने वाले तो कितना कितना सकित अगामी होने वाले कितना कितना अनागामी होने वाले कितना कितने तो दुखा मुक्ता आरत भी होते थे मतलब इतनी लोगों का कल्यान हो गया तो ऐसे लोगों का कल्यान करने वाला सम्मेक संबुता खुद के मेनत से ज्ञान प्राप्त करते हैं और दूसरों को भी परचार परचार करते हैं वो सम्मेक संबुता तो तीन तरह के बुद्ध है उसमें से श्रावक बुद्ध अभी हमने बुद्ध उपदेश जाना सिखा अभ्यास किया और क्लेश त्रिष्णा को नास करते हुए हमने अरत ग्यान प्राप्त किया तो हम भी बुद्ध बने के श्रावक बुद्ध समें सम्मुद्ध बनने के लिए तो दस पारमिता दस उपारमिता दस परमत पारमिता पूर्न करना है आप लोग दान देते की नहीं? दान देते की नहीं? दान देना चाहिए की नहीं? दान कैसे देना चाहिए अक्सर लोग जो देना चाहिए सब लोग देरे करके देते है या ये मेरे पास ना भी रहा तो चलेगा देते है पर जब कभी अपने को जरूत है वो दान देना परे तो पता चलेगा कि दान देना है या नहीं फिर भी दान इस तरह से देना चाहिए जैसे एक बोतल रहता है ना बोतल का तकन खोल के उल्टा उसको करेंगे तो उसमें जितना भी पानी है सब निकल के जाएगा की नहीं जाएगा की नहीं वेशा दान पार मिता पुर्ण करना चाहिए मतलब कभी भी किसी कुपी जरुरत पड़ा या कहीं भी वो मोका मिला तो दान देना चाहिए नहीं नहीं अभी तु सुबह दिया अभी क्यों दो अभी देखेंगे ना बाद में ऐसा नहीं अमेशा तयार होना चाहिए दान पार मिता पुर्ण करने के लिए इतना किया तो दान पार्मिता पूर्ण हो सकता है हम स्रावग बुद्ध के तरफ आगे बर सकते हैं इतना दान दे पाएंगे क्या? दे पाएंगे? अपी सर नहीं हिल रहा है उससे आगे की बात सुनो अगर किसी को आँखे की जरुट पड़े और आप से मागे आपके पास दो है एक आँखे दो मैं अंदा हूँ मैं आँखे देख पाऊंगा दे पाएंगे क्या? कोई आँखे बोलेंगे आपके पास दो किर्नी है किर्नी डामेज होने की वज़ा से वो मर रहा है आपकी किर्णी से वो जिंडा हो जाएगा आप दान देजे दे पाएंगे क्या कोई ये माँगे सरीर का अंग प्रतेंग बिना स्वार्थ के निस्वार्थ वाप से दुसरों के उपकार के लिए आप दान दे पाएंगे तब जाके दान उपपारमिता पुर्ण हो पाएंगे मतलब बुद्ध ना भी रहा न तो आप खुद के मेनद से बुद्ध हो पाएंगे फिर आगे सुनो आगे ऐसे भी अवस्ता आएगा कि जो दान देने से निश्टिते आप मर जाएंगे जैसे हाठ दान देना जीते जी हाठ दान दिया तो मर जाएगा ऐसा बहुत सारे चीज़े हैं सरीर के अंग प्रतिंग ऐसे दान दिया कि आप मरी जाएंगे आपको पता है आप मरेंगे फिर भी लोगों के हीट उपकार के लिए आप दान दे दे तो उसे कहते हैं दान परमत्थ पार्मिता दान का पराकास्ता है कर पाएंगे क्या हम यह तथागत बुद्दा एक समय में महा सत्तो राजकुमार होके जब जनम हुआ राजकुमार जंगल में गुमने गए तो जंगल में देखा एक बगीनी एक ताइगर और उसके बहुत सारे बाल बच्चे और खाना न मिलने की वज़ा से भूखा सुखा वो मरने वाले हैं उसके बच्चे दूद चुस रहा है दूद नहीं आ रहा है मा मरने वाले हैं मा मर गया तो बच्चे सब मरने वाले यह देखके वो महासत्तो के मन में इतना महित्री करुणा जागते है कि मैं इन सभी को बताने के लिए मैं अपना जिवन दान दूँगा सारे राजकुमारों को बेज के मैं थोरी दिर में आता हूं करके वहां गया वो दान देने के लिए उसके सामने मतलब शिकार होने के लिए गया कि खुद को खाये करके सामने गया पर वो बगीनी में इतना भी सक्ति नहीं बचा था कि सामने पर शिकार को चपट के मारे खाये इतना भी अब क्या करे? कोई शिकार करें तो फिर भी आसान है महाससर तो क्या करते हैं यहां वहां से जो टारेला खुछ वह लक्री वक्री लाके खुद का मांक्स खुद काٹ काट के उसके मुँँ पे खिला रहे कर पाएंगे क्या हम खिला के इतना खिलाया इतना खिलाया जब उसमें थोड़ा ज्यान आया, फिर उसको मारके खाया, सबका बज गया पर उसमें अपना ज्यान दे दिया, यह है दान का पराकास्ता, हम जैसे लोग तें, के तुम मुर्खता पने हैं न, ऐसा भी होगा क्या, ऐसा भी है क्या, पर जो बुद्ध बनने वाले हैं, जो सम् बनने वाले हैं, ऐसे चीजों से बहुत बार गुजरते गुजरते जाते हैं, मतलब कभी किसी को जरुरत परा, तो थोड़ा भी सोच के टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, दान देना है, जान गए तो गए, शरीर के अंग प्रतिंग गए तो गए, बाकी दुनियादारी चीज तो बहुत सोती मुती बात है, उन्होंने कभी देश के मंगल हाती भी दान दिया, कभी अपने बाल बच्चे भी दान दिया, अपने बीवी तक दान दिया, दुसरों के दासी बनने के लिए, नजान ने क्या क्या दान दिया, ये दाना, अब इतना हम कर पाएंगे क्या, कर पाएंगे नहीं नहीं थिरे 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 प्राक्तिस करते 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 हम इसमें भी परक्टेक्ट बन जाएंगे अभी तो हमारे लिए तो है किए दो अने विष्वाष क्या रोट। ये तो अन्दविश्वासी हो गया? जहाँ जहाँ स्रट्द्ध नहीं होता देखना। ह हार चीज अन्दविश्वास है। श्रट्धा है प्रण्या चाहिए अन्नेथा देखो नख़ बुद्ध जहिंति का पवित्र दिन है ऐसे समय में हम कहां त्यान साधना करके अपने इकलेश को जानके उसको निर्मुल करना छोड़के रात को यहां कारेक्रम कर रहे हैं किसी के गार में खाना बना या नहीं बना बच्चे होगा खाना खिलाना होगा वो सारा चीज छोड़ तो इतने अच्छे से करेंगे जो कर रहे वो तो अच्छा ही आप लोगों के मन में बुद्ध के प्रति विश्वास है बुद्ध के प्रति स्रत्ता है तो बुद्ध जहिंति के लिए आप कुछ भी करने के लिए तैयार होंगे अगर स्रत्ता नहीं है है थोड़ा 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 जैसा रहा तो कुछ मौका मिला तो करेंगे या पुद्ध को छोड़के चलो अब यह हम गुवा कुमने जाएंगे चलो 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 पिकनिक जाएंगे चलो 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 है ना श्रत्ता जिसमें रहा वो ऐसी बाते नहीं करते और प्रंक्या जो हम कर रहे हैं उसको चान चान के सलेक कर करके ये अच्छा है इसको संग्रेचिन करके बढ़ाते जाओ ये बुरा है उसको लिमित करो खतम करते जाओ ये प्रज्या हमें देगा इसलिए स्रद्दा होना बहुत जरूरी है बिना स्रद्दा के ना अच्छे से दान दे पाएंगे ना अच्छे से सिल पालन कर पाएंगे त्यान साथना भी ठीक से नहीं कर पाएंगे अगर स्रद्दा नहीं रहा तो इसे होगा नहीं होगा त्यान करके दुखमुक्त होगा ऐसे अनेक वो सुख मिलता है बोलते है जब से बेथा तब से परेशानी चल रहा है यहां दर्द वहां दर्द ऐसा भी दुखमुक्ति का मार्ग है क्या स्रद्दा नहीं रहा तो भाग जाएगा स्रद्दा बहुत ज़रूरी है तथागत बुद्द कहते हैं कोई एक इनसान दूर गाउं से वो एक गाउं के तरफ आया गाउं पहुंचते पहुंचते वहां बोर बड़ा एक नदी लगता है अब वो तो दूर गाउं से आया है अन्जान है और वो इतना बड़ा नदी पार करे तो कैसे पार करे वहां फूल भी नहीं है टेर के भी नहीं जा सकता तो वो किनारे पे बैठके सोचते रहते हैं इतना बड़ा नदी है, नदी पार तो करना है, पर करें तो कैसे करें, वो वहीं बेथे बेथे सोचते रहते हैं, ऐसे में कोई एक स्थानिक इंसान वहां से गुजरता है, और उसको भी नदी पार करके जाना है, उसने अपना कपड़ा उपर तक खीचा, और जहां जहां गहि टिड़ाई नहीं है उसको पता है वहाँ से अराम आराम से नदी पार करके जाते हैं तो यह देख के वह जो दूर गाउं से आए हुए इंसान ने अच्छा यहां से गए तो ऐसे जा सकता है चलो मैं भी जाता हूं तो वह भी उत्षा करता है पराकरम करता है मेहनद करता है और अपना कपड़ा भी ऐसे उपर उठाके वहीं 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 चलते चलते नदी पार करता है ये स्रद्दा है स्रद्दा रहा तुट थागत बुद्द के उपदे सुनके एक नहीं दो नहीं सो नहीं अजार नहीं लाक नहीं कोरोदों कोरोद लोगों ने अपने मार्क पॉल प्राप्त किया है अगर मैं अभ्यास करूँ तो मुझे भी प्राप्त होगा ये स्रद्दा बल देता है स्रद्दा नहीं रहा स्रोतापति सकिटागामी ओनागामी और होता है क्या ऐसा दुखमुकत ऐसा होता है क्या क्लेश खत्म होता है क्या, एक डाम, मतलब ऐसा भी होगा क्या, मतलब बैथा रहेगा, वो आगे नहीं बर पाएंगे, इसलिए स्रद्दा होना बहुत जरूरी है, दान देने में भी श्रद्दा नहीं रहा, तो दूँ या न दूँ दूँ या न दूँ, देने से क्या, अपन से पुन्ने होगा क्या अने दान देना आसान है क्या आसान आहेका नहीं हो नहीं हो नहीं हो नान देना और लडाई में युद्ध जितना समान है अब युद्ध जितना आसान है क्या दुसरे देश के सहीनिकों के साथ लडाई करके परास्त करके अपना विजे दोज फैडाना बहुत मुश्किल काम है वैसे ही दान देना भी उतना है मुझके लिए क्यांकि यह मन का सुभाब है, कुछ भी अच्छा दिखे, अरे कितना अच्छा है, वो मुझे चाहिए, वो मेरा होना चाहिए, बस वो लोब लालस को बड़ा-बड़ा के बड़ा-बड़ा के, वो दुनिया में कुछ भी पाप हो, हर चीज करने के लिए तयार ह होते हैं हर चीज मैं मैं मेरा मेरा ये वहाब ज्यादा है तो ऐसे में दान देना आसान बिल्कुल नहीं है जब हम मुम्मे में रहते हैं तो मुम्मे में जब रहते थे तो वहाँ एक उपाशिका बहुत उमर होगे 80-90 साल के वह उपाशिका हमसे बात करते थे ना तो वह बोलते थे बंत जी ये दुसरों के उपकार के लिए यहां के लिए वहां के लिए दान देना दान देना ऐसा बोलते हैं ये दान दे के काई के दुसरे का उपकार अपना ही उपकार होता है अपना ही कल्यान होता है वह जिला जिला के बोलती थी कैसे दान देते ही आपका कुसल कम हो गया फुन्य मिल गया वह भाईता दुसरा दान देते ही मन में जो हमेशा मैं मैं मेरा मेरा मुझे मुझे वो लूब लालज को पूर्ण रूप से ना सही पर थोड़ा थोड़ा उसको दमन भी कर रहे, समन भी कर रहे, यह इसका कल्यान हो गया, और दुनिया में देखना जो देते हैं वो सब का प्रिय होता है, मनुस्य तो मनुस्य, मनुस्य छोड़के भी कोई भी पौशू, पंची जीवजन तो किसी को भी देखो, अगर हम उन लोगो को खिलाएंगे, पिलाएंगे, सब को पसनाता है, देने वाले सब को पसनाता है, सब का प्रिय होता है, इसलिए दान देने से, हाँ मैं ये प्रोगाम के लिए दान दे रहा हूँ, मैं यहां के लिए दान दे रहा हूँ, मैं उसके लिए दान दे रहाँ, मैं उसके लिए दान दे रहाँ दान देने से खुद का ही कल्यान होता है ये बात समझ के चलिए अच्छा, दान देना चाहिए ये तु पता है सब लोगों का मानने है, दान देना चाहिए अतमला सांगा मुझे बताइए दान कहां देना चाहिए? कहां देना चाहिए? कुटे जेचा? कुटे अच्छी जगा? जैसे अच्छी तो अच्छी कौन सा अच्छी? आश्रम और? विपस्चना और? हाँ एक बार महाकारुनिक तठागत बुद्ध के पास कोसल देश के राजा प्रसेंजित आके यही प्रस्न करता है भगवान आप जब भी दान देते हैं जब भी प्रवचन करते हैं दान देना चाहिए दान देना चाहिए एशावपदेश देते हैं आपके श्रावक शिश्य लोग जब भी प्रवचन देते दमा देशना देते वो लोग भी दान देना चाहिए दान देना चाहिए ऐसा उपदेश देते है आप लोगों को पता है दान कहां कहां तथागत बुट उपदेश देते है जैसे दस पारमिता आता है दस पारमिता बल पार्मिता में सबसे पहला पार्मिता ही दान पार्मिता है। उसमें भी सबसे पहला पार्मिता पार्मिता में सबसे पहला पार्मिता है। इसा दुख्ष मुक्ति का उपदेश नहीं देते। पता है क्या। तथागत बुद्दा किसी को भी सीदे सीदे दुख्ष मुक्ति का उपदेश नहीं देते। जिस तरह एक सफेट कपड़े में नया रंग चराना हो तो सबसे पहले उसको दोते है। उसका सारा मेला, सारा उसका जो भी दाग है वो सब निकालते है। फिर उसमें रंग लगाएंगे तो अच्छे से पकरता है। वैसे ही उपास अग उपास का कोई भी दुखा और दुखमुक्ति का उपदेश सुनने को आये। और तथागत बुद्य ने दे दिया। ऐसा नहीं होता। सबसे पहले उन लोग के मन को सांत और स्थीर और अच्छा बनाने के लिए दान कत्ता, सील कत्ता, नेश्क्रेम कत्ता, यह पंजकाम आधिन्व कत्ता करके प्रारणविक उपदेश देते है। उसमें सबसे पहले तथागत बुद्दा यही दान का उपदेश देते है। दान के बार सिल के विशे में इस तरह तथागत बुद्दा बहुत जगह पे दान का उपदेश देते हैं इसले भी तथागत बुद्दा बताते हैं बिना दान दिये कुछ भी संभब नहीं है बिना दान दिये ना आपका सिल परिपको हो सकता है ना त्यान परिपको हो सकता है कोज भी नहीं, ये मूल आधार शिला है, हर पुन्ने का आधार है ये दान, इसलिए तथागत पुता प्रारंब में दान का उपदेश देते हैं, तो प्रसेंजीत राजा पूछते हैं, कि आप दान के विशे में दान देना चाहिए, दान देना चाहिए, ऐसे उपदेश देत मुझे दो पिखु संग को दो भीहार में दो ऐसा नहीं कहते हैं अगर ऐसा कहते है तो बुद्ध बुद्ध कैसे ओता है ले जैन से सुनियां दान कहां देना है ताफ बुद्ध कहते है यत्थ जित्त पसिदती तत्थबाधबं जहां आपका मन प्रसन न हो वहां दान दो कहां दान देना है जहां दान दे के आपको अच्छा लगता है वहां दान दो चाहे भुखे लोगों को खिलाओं चाहे मांगने वाले को दो चाहे सन्यासियों को दो आस्रम में दो इकरे तिकरे काईपन कुट्टेपन जहां देके आपको अच्छा लगता है वहां दान दो समझ में आए क्या यह पहला फिर राजा पूछते है भगवान कहां दान देने से जाधा पुनि मिलेगा कहां दान देने से जाधा पुनि मिलेगा उस समय तथावत बुत कहते हैं महाराज पहले का प्रस्थन और अभी का प्रस्थन जमीन आस्मान का फरक है कहां देन दान देना है जहां इच्छा हो वहां दान दो मगर कहां दान देने से ज़्याद अपने मिलेगा जिस तरह एक कोई भी अन का बीज है जैसे दान का बीज वो दान के बीज को अच्छे जमीन पे लगाएंगे हावा पाने अनुकूल होगा तो वहां दान ज़्यादा फलेगा कि नहीं ज़्यादा ही आएगा वही अच्छे दान के बीज को जहां कंकर है या रेती है, ऐसे जगह पे, ऐसे खेट पे लगाएंगे, तो धान तो आएगा, मगर बहुत ही कम आएगा, वही धान के बीज है, एक जगह पे जादा आ रहा है, एक जगह पे बहुत ही कम आ रहा है, और वही धान के बीज को, बहते हुए पानी में हमने दाला, तो क्या होगा वो भीज भी बहके खतम हो जाएगा कोई भी धान नहीं आएगा बस इसी तरह दान भी अपने आप में अच्छे पुन्य रूपी भीज है अगर अच्छे जगह पे दान देंगे जहां सिल्वान है गुन्वान है अच्छे जगह पे सदुपयोग होता है ऐसे जगह पे दान देंगे तो उसका पुन्य ज्यादा मिलता है जो अच्छा नहीं है फिर वे आप दान दे रहे चाय मागने वाले को दान दिया आपने खुशी से दान दिया आपको ये नहीं सूचना कि राट को दारू पियेगा या जुआ खेलेगा या क्या करेगा ये नहीं सूचना दान दिया उसका पुन्य मिलता है पर बहुत ही कम मिलता है और गलत लोगों को गलत जगह पे दान दिया तो उसका पुन्य मिलना तो दूर की बार कभी-कभी पाप का भागीदार भी होना परता है जैसे कोई गुन्दागर्द करने वाले है और उसने बहुत ही उपकार किया करके 50,000 का इतना बड़ा तलवार हमने दान दिया 50,000 तलवार पर उससे क्या करेगा लोगों का हिंशा करेगा दुख देगा किसी ने उपकार किया करके चलो 5,000,000 का पिस्टोल 5,000,000 का बंदुख दान दे दिया पर उससे क्या होगा लोगों का हिंशाई होगा इसलिए गलट लोगों को गलट तरीके से दान देना उससे पुन्य नहीं मिलता जैसे भोजन दान देना पुन्य है कि पाप है पुन्य है इसलिए हम भोजन दान देते हैं पर कभी कभी कोई डाबेटिज पैसें को भोजन दान देना पुन्य है करके उसको जबर जश्ति हमने डाल भात छिला दिया चावल खिला दिया तो पुन्य मिलेगा क्या उसके लिए तो जहर है न पुन्नी मिलेगा क्या इसलिए हर जगह पे प्रज्या होना जरूरी है पन्यावंत सायंग धम्मो तठागत भुत कहते है यह प्रज्यावानों के लिए धम्म है आपको दान देने से लेके, सिल पालन करने से लेके क्यान बाबना करने से लेके, हर जगह पे प्रज्यावना जरूरी है इसलिए दान अच्छे जगह पे दान देंगे तो उसका पुन्नी ज्यादा मिलेगा अब अच्छे, क्या अच्छे, कहां अच्छे तो बहुत जगत में खुब प्रसिद्ध एक ग्रंथ है मिलिन्द प्रस्णा, जो ग्रंथ में अरत पिक्को नाक्षेन और मिलिन्द राजा का प्रस्णा उतर होता है तो वहाँ पे राजा मिलिन्द भी पूछते है अरत पिक्को नाक्षेन से पंते जी कहां दान देने से ज़्यादा पुन्नी मिलेगा तब अरत प्रिक्व नाक्षिन मनते अच्छे से समझाते है जैसे हम पसू पंचियों को दान देते है उसका भी पुन्ने मिलता है बहुत सारे कोई पंचियों को खिलाते है कोई पसू को खिलाते है है न तो उसका भी पुन्ने मिलता है साइकरों पसूपंचियों को दान देने से भी, बुरे से बुरे एक इंसान को दान देना, उसका पुन्य ज्यादा होता है क्योंकि पसूपंचिंख भी खापी सकते है, इंसान नहीं खा सकते है। और इंसान चेतन चिलव प्रानी है सईकड़ों बुरे से बुरे इंसानों को दान देने से भी एक अच्छा बनने के प्रियास कर रहे एक इंसान को दान देना उसका पुन्य ज्यादा मिलता है अच्छे बनने के प्रियास कर रहे सईकड़ों इंसानों को दान देने से भी जो अच्छा है जो सील्वान है जो गुन्वान है उसको दान देने का पुन्य ज्यादा मिलता है और एसे सईकड़ों सील्वानों को दान देने से भी जो मार्ग फल में प्रतिष्टित या स्रूतापति फल में प्रतिष्टित ब्यक्ति को दान देना उसका पुन्य ज्यादा उससे भी ज्यादा सकिडागामी फल में उससे भी ज्यादा अनागामी उससे भी ज्यादा जो दुखमुकता अरट हो चुके है उसको दान देने का पुन्य ज्यादा मिलता है और उससे भी ज्यादा प्रतेक बुद्ध को दान देने का पुन्य मिलता है और उससे भी ज्यादा सम्मेक संबुद्ध को दान देने का पुन्य तो इतना उतना ही नहीं रहता, बहुत ज़्यादा रहता है समझ में आया क्या, दान अपने आप में पुन्य रूपी बीज है, अच्छे जगह पे दान देंगे तो उसका पुन्य बहुत ज़्यादा मिलेगा गलत जगह पे दान देंगे तो कभी-कभी हमें पाप का भागिदार भी बनना परता है इसलिए सूज समझ के अच्छे जगह पे स्रद्धा पुर्वक दान देना चाहिए अभी घर में आग लग गया कहर में आग लग गया तो क्या करेंगे हम? पानी दालेंगे आग को बुझाएंगे तो आग को बुझाने की कोशिश करते बी वह आग अभी बहुटी बढ़ गया अभी भुझी नहीं पाएंगे तो क्या करेंगे? घर के सारे लोगों को सुराचित बटा के बाहर लेके आएंगे उसके बाद भी जो समय मिलता है, जल्दी जल्दी घर के मुल्यवान बस्तु जो है न, फटापट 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 हम बाहर निकाल के लाएंगे, जितना निकाला उतना ही हमारा है, जितना निकाला उतना ही बच जाएगा, पाकी सब जल के राख हो जाएगा, बस समझ लेजिए हमारा जीबन भी ऐसा ही है हमारे जीबन भी आज जल रहा है जरा जेरना मरन रूपी आज जल रहा है हम भुड़ा आपे के तरब निरन तर आगे बर रहे वैसे कोई भी अपने आपको भुड़ा कहना नहीं चाहते जब छोटे छोटे बच्चे भी अंकल एंटी बलेंगे अरे अपना बच्चा इतना बड़ा हो गया है ना निरन तर हम भुड़ापे के तरब जा रहे निरन तर हम भीमारी के तरब बर रहे निरन तर हम मिर्ट्यु के नज़दिक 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 बर रहे सही है न, तो ऐसे आग जल रहा है, सपोज इंसानों के आयू कितना रहेगा, एबरेश, सत्तर, पचतर, या पकर लो सो साल, हैं, हर साल में कितने दिन रहता है, एक दिन में कितना घंता रहता है, 24 गंता, एक घंते में कितना मिनित रहता है, 7 मिनित, एक मिनित में कितना सेकेंड रहता है, 7 सेकेंड, और ये जो सेकेंड है न, 1, 2, 3, 4, 5, ये जो पल, पल, पल बितरा है न, ये जो बिता हुआ पल, एकीन मानिये, आपने जिवन भर कमाया हुआ तन संपती भी लगाएंगे न फिर भी वो बिता हुआ पल वापस आने वाला नहीं है वो हमारे जिवन से खतम हो गया तो इस तरह हमारा जिवन पल प्रतिपल खतम हो रहा है बुढ़ापे के तरफ जा रहे बिमारी के तरफ बढ़ रहे एसे जिवन में जितना हम अच्छे जगा पे दान पुन्य करेंगे वो ही सही माइने में हमारा तन है वो पुन्य रूपी तन न भाई भाई न बहन बहन में भाग लगता है न किसी को देना रहता है न आग जला सकता है न पानी बहा के खतम कर सकता है न सत्रू सदेंट कर सकता है न चूर चुरा के लिके जा सकता है न सरकार सर्वसहरन कर सकता है कोई भी नास नहीं कर सकता एसे पुन्य रूपी संपति हमें कमाना चाहिए यह जो तान संपति तो तथागत बुद्धा काल सर्प बताते हैं जैरिला साप जैसा तान संपति को अच्छे से सदुपयोग किया तो यह तान संपति से बहुत सारा पुन्य कर सकते हैं मेगर तान संपति को अच्छे से सदुपयोग करना नहीं आया तो यह तान संपति की वज़ा से ही यह की मा के गर्व से निकला हुआ पाई भाई बेहन बेहन भी जानी दुस्मन की तरह रहता है और बहुत सारे सुत्रू पईडा होता है कब उसका जिन्दगी खतम हो जाएगा पता नहीं इसलिए महाकारुनिक तठागर पुद्द कहते है ऐसे जरा जिर्ण मदन रूपी आग निरंतर जल रहा है जितना हो उतना पुन्ने करेंगे थम करेंगे उतना ही हमारे जिवन में कल्यान है इसलिए कहते है जो तन संपति हम मेरा मेरा करके हम उसको बचा के रखत न जो तो गुम गए समान है क्यूंकि न हउसको हम बेवार में प्रयोग कर सकते है न मरने के बाद ये मेरा धान करके साथ में लेके जा सकते है और जो दान संपती हम बेवार में प्रयोग करते हैं खाने को पीने को लगाने को ये बेवार में प्रयोग करते हैं वो केवल है समान कम से कम प्रयोग तो हो रहा है मगर जोज संपती हम अच्छे जगाँ पे पुन्नी करेंगे तान देंगे वो पुन्नी रूपी संपती ही हमारा सही माइने में अपना है वो पनी रूपी संपती जब तक हम जीएंगे तब तक ये परछाएं के तरफ पिछे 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 आपने मारे साह्ते है आपकी जीवन में बहुत बड़ा समस्या। बहुत बड़ा तकलिफ आ गया अब आपको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है कि क्या करूं क्या न करूं और ऐसे समय में आपको पता चला अरे मेरे पास तो वो है वो आधार है उसके रहते हुए मुझे क्या होगा बस इतना सोचते ही वो सारा समस्याएं हलका हलका लगने लगता है एक आधार तो यह पुन्ने वो आधार बन जाता है हमारे जीवन में इसलिए महाकारुनिक तठावत बुद्द कहते हैं जैसे सर पे आग लगा हो तो हम यह सोचके नहीं बेचते हैं अभी मैं बहुत बीजी हो मुझे यह काम करना है वो काम करना है सारा काम खतम कर के मैं अराम से यह बुद्द कहुंगा यह नहीं सुचते पहले ही वह आउताते है जिस तरह साटी पे बान लगा तो हम यह पूद के नहीं बेचते हैं एंगति करते हैं उसी तरह हमारे जिवन में भी खुब सारा दुख है तकलिफ है अनेक अनेक पीदा उठ पीदन है जो हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं आता अगर सही है ये बात सत्य है तो सबसे पहला प्राथ मेक्ता जिवन का तार्गेति होना चाहिए कि ये दुखों से हम ख़ार नेक तथागत बुद्द के पास कोई आगर पूस्ता है कि भगवान या जो शारे धम है कौन सा थम मश्रेषत है कौन सा थम मुद्द है तथागत बudद अमुग तफाभ सिर्षत नहीं बताते है के वो डौछ डौचीज बताते है जो तुम ये दौचीज अच्छे स सिखाता हो वो दो चीज़ क्या है दुखा दुखा मुक्ति तता अगत बुद्ध ने दुखों के विशे में भी अच्छे से बताएं दुख के साथ दुख के कारण भी बताएं दुखा मुक्त निर्वान के विशे में भी बताएं और निर्वान के साथ निर्वान खूंचने का मार्ग भी बताए तो आज पवित्र बुद्ध जाइनती है ऐसे पवित्र दिन पे महाकारुनेक तथागत बुद्ध को जानना तथागत बुद्ध के धम को समझना और उसको अभ्यास करना सही मायने में हम बुद्ध के प्रति आदर सदकार है हम बुद्ध को पुजा करते हैं केवल अगर पति तो आप फल पली त्यादि से नहीं इमाय तम्मानु दम्म पति पतिया पुद्ध को पुजे में तम्म अनुसार तम्म आचरन करके बुद्ध को पुजा करना है तम्म अनुसार तम्म आचरन करके संग को पुजा करना है पर तम्म अनुसार तम्म आचरन करके केवल मुँसे नहीं केवल देखावती नहीं केवल लोगों के सामने में तार्मिक हों वो एक्टिंग करने के लिए नहीं याद रखना जो जो समाज में बहुत सारा देता है जो खुद अच्छे ना भी हो तो लोगों की सामने बहुत अच्छे बनने का बकू भी ना तक करके बैठते हैं एकिन मानिए जितना मेहनत आप अच्छे दिखाने के लिए जो मेहनत करते हैं न उतना मेहनत सही में आप अच अच्छे भी बन जाएंगे इसलिए हमें केवल दिखावे में नहीं जाना अच्छे बनने के लिए जाना यह तथागत बुद्द के उपदे से इसलिए तथागत बुद्दा हमेशा कहते है सब पापस करनंग जितना भी पाप हो गलत हो और ना करो कुछ लस उपसंबता जो भी अच्छे है पुन्य है ता मैं उसे करो सचीत परियोद बनन अपनी चित्त को परिश्ट रखो जब जब चित्त असुद्ध होगा मूँ से भी असुद्ध ही निकलेगा सरीर से भी असुद्ध ही काम होगा और चित्त परिश्ट रहा तो वानी से भी खूब अच्छा अच्छा निकलेगा सरीर से भी खूब अच्छा अच्छा पुन्यकारी होगा इसलिए चित्त परिश्ट रखो ये तीन चे तथागत बुद्ध हमेशा बताते हैं तो बुद्ध पुर्णिमा के उपलक्षे में बुद्ध को हम अच्छे से जान सके है तथागत बुद्ध कहते भी है यो तमंग पसती सो मंग पसती जो तम्म को देखता है वो बुद्ध को देखे समाने जो तम्म को पैचानते है वो बुद्ध को पैचाने समाने है इसलिए तथागत बुद्ध को जानना है समझना है तो उनके धम्म को अच्छे से जान सके सम संति प्राप्त कर सके सही माइने में बुद्द के पुर्दा के पुजा है तमा के पुर्धि पुजा है संग के पुजा है तो आज सब से स्पा जाइनती है था जिए भीया शुवकामना और मंगल मईत्री आशिरवाद प्रकत करते हैं तथागत बुद्द के धम को अच्छे से तारन कर सके जान सके और अच्छे से ब्यवार में पालन करते हुए ये दुरलाव या मुल्या ये सर्वस्रेश्ट मनुस्य जिवन को सफल बना सके साथक बना सके आउन्त में जन्मजराब यादि मरन से मुक्ता निर्वान तक साथ-साथ कार कर सके ऐसी कामना करते हुए आज का ये दमदेशना यहीं समापन करते है दमदेशना के अन्त में बुद्दवानी पाली गाथा द्वारा आशिरवाद देते हैं सब लोग हाज़ोर के बेठी बुल सादो, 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 बुद्धवानी पाली गाथा दुवारा आशिर्वार देते हैं. सभी दियो विवा जन्दू सब्भरो गो विनासतू माते भवा त्वांधरायो सुखी दिखायो को भवा भवतो सभ्वमंगलं रखंतो सभ्वदेवता सभ्वद्धानु भावे नासता सुथि भवांतुते भवतो सभ्वमंगलं रखंतो सभ्वदेवता सभ्वद्धानु भावे नासता सुथि भवांतुते पबतु सब्भ मंगलं रखंतु सब्भ देवता, सब्भ संगानु भावे नसता सुत्ति भबंतुते, इचितं पाचितं दुयांगि पमेव समीचतु सब्भ पुरेंतु जीत संकाप्पा चंदु पन्नरसोयता, आयु आरोग्य संपाती सगसंपाती मेवचा, अधो निप्भान संपाती हिमिनाते समीचतु सादु, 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 भुतन नमामि, तमन नमामि, संगन नमामि, अहंग वन्दामि सब्भ बदा। सबका मंगल हो, कल्यान हो, सुच्छी हो, ये कारिक्रम तमदेशना का यहीं समापनु उता है। सबस्ता है। सादु, से नमामि, से नमामि, वन्दा नमामि, स्रीदेशना का यहांग विस्ता नमामि, तमन नमामि, अधान्य कता है। आहीं आप तो तुच्ट वाए निपरा जिक्दाइं बदों तो इंजा हैं तो मात्यरों यांकि धन्यवाद करें प्रकड़ांतर पिपी धन्यवाद करें प्रकड़ांतर चैसां पत्यरों करें तो और एक को Presshots .... में चैनें दो करेकां संतनमें इन्युदुदुदुदु кажется कि दो ऌतकेфф है दूसे से अप्र गजश्ट एंग झाय्जरू कि थे छोटिम दुआतर भी कि अर आर को… कि अरतके दो अर फो झार कि अप्रेट कर दो अप्रेट कि यह कर दोगा है साथू, साथू, साथू बुद्धां नमामे बुद्धा को नमन करता तमन नमामे तम को नमन करता हूँ संगन नमामे संग को नमन करता हूँ करता हूँ